नमस्कार, स्वागत है आपका Newz World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं खास रिपोर्ट। यूपी में लव जिहाद के खिलाफ कानून बनने के बाद जब पहला मामला दर्ज हुआ तो हर पीड़िता को राहत की सांस मिली, लेकिन अब कानून बनने के बाद इस मामले में पहली गिरफ्तारी हुई है और कानूनी धर्म परिवर्तन अध्यादेश को राज्यपाल की मंजूरी मिलने के बाद बरेली के थाना देवरनिया में अट्ठाईस नवंबर को पहला मुकदमा दर्ज किया गया था। उवैश अहमद नाम के एक शख्स पर आरोप लगा था कि वो दूसरे समुदाय की लड़की को लालच देकर जबरन धर्म परिवर्तन का दबाव बना रहा था। पीड़ित छात्रा के पिता की शिकायत पर पुलिस ने रिपोर्ट दर्ज कर आरोपों की जांच शुरू कर दी थी। पुलिस ने उस समय बताया था कि देवरनिया क्षेत्र के एक गांव में रहने वाले एक शख्स ने पुलिस से की गई शिकायत में कहा था कि पढ़ाई के समय गांव के उवैश ने उसकी बेटी से जान पहचान कर ली थी। उसने आरोप लगाया था कि उवैश अहमद बहला फुसला कर लालच और दबाव में लेकर छात्रा पर धर्म परिवर्तन के लिए दबाव बना रहा है। मामला सामने आने के बाद से आरोपी पुलिस की गिरफ्त से बचने के लिए घर से फरार चल रहा था। बताया जा रहा है कि पुलिस ने एक मुखबिर की सूचना पर देवरनिया रेलवे फाटक से आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। वहीं पुलिस के मुताबिक पीड़िता के पिता की शिकायत को गंभीरता से लेते हुए आरोपी के खिलाफ उत्तर प्रदेश विधि विरुद्ध धर्म संपरिवर्तन प्रतिषेध अधिनियम और धारा पाँच सौ चार, पाँच सौ छह के तहत केस दर्ज कर आरोपी की जांच शुरू कर दी गई थी। फिलहाल आरोपी पुलिस की गिरफ्त में है और जल्द ही उसे अदालत में पेश किया जाएगा। MDH ग्रुप के मालिक महाशय धर्मपाल गुलाटी का निधन हो गया है। उन्होंने दिल्ली के माता चानन देवी हॉस्पिटल में अंतिम सांस ली। अट्ठावन वर्षीय महाशय धर्मपाल बीमारी के चलते पिछले कई दिनों से अस्पताल में भर्ती थे। चलिए एक नजर डालते हैं कैसे उन्होंने तांगा चलाने से करोड़पति बनने का सफर तय किया। MDH के फाउंडर और मसाला व्यापारी महाशय धर्मपाल गुलाटी को पद्म भूषण से भी सम्मानित किया जा चुका है। महाशय धर्मपाल ऐसे शख्स हैं जिन्होंने भारत में तांगे से अपना काम शुरू किया और फिर वो मसालों के आइकॉन बन गए। बता दें, महाशय धर्मपाल का जन्म 27 मार्च 1923 को सियालकोट में हुआ था, जो पहले भारत का हिस्सा था लेकिन अब पाकिस्तान में आता है। साल 1933 में उन्होंने पांचवी कक्षा की पढ़ाई पूरी करने से पहले ही स्कूल छोड़ दिया था और उन्नीस सौ सैंतीस में उन्होंने अपने पिता की मदद से व्यापार शुरू किया। भारत पाकिस्तान विभाजन के बाद से वो दिल्ली आ गए। 27 सितंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को उनके पास केवल पंद्रह सौ रुपये थे। इस पैसों से उन्होंने साढ़े छह सौ रुपये में एक तांगा खरीदा और नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से कुतुब रोड के बीच तांगा चलाया। कुछ समय बाद धर्मपाल ने तांगा अपने भाई को दे दिया और करोल बाग की अजमल खान रोड पर एक छोटा सा खोखा लगाकर MDH के नाम से मसाला बेचना शुरू कर दिया।
उनके मसाले लोगों को इतने पसंद आए कि कुछ ही समय में उनकी दुकान मसालों की मशहूर दुकान बन चुकी थी। धर्मपाल महाशय ने बहुत ही कम पैसों में कारोबार शुरू किया था और धीरे-धीरे उन्होंने दिल्ली के अलग-अलग इलाकों में दुकानें खोली। मांग बढ़ने के साथ ही उन्हें फैक्ट्रियां लगाने की आवश्यकता भी महसूस हुई, लेकिन उनके पास इस सब के लिए पैसे नहीं थे। फिर उन्होंने बैंक से कर्ज लेकर दिल्ली के कीर्ति नगर में अपनी पहली मसाला फैक्ट्री लगाई। धर्मपाल की मेहनत की बदौलत MDH अब करीब 2000 करोड़ रुपए का ब्रांड बन गया है। MDH की आज भारत और दुबई में करीब 18 फैक्ट्रियां हैं, जिसमें तैयार मसाला कई देशों में बेचा जाता है। इस समय MDH के करीब बासठ उत्पाद बाजार में हैं। वो अपनी कंपनी के विज्ञापन भी खुद ही किया करते थे, इसीलिए उन्हें दुनिया का सबसे उम्रदराज एड स्टार भी माना जाता था। यूरो मॉनिटर के मुताबिक धर्मपाल एफएमसीजी सेक्टर में सबसे ज्यादा कमाई करने वाले सीईओ थे। 2018 में उनकी सैलरी सालाना 25 करोड़ रुपए थी। व्यापार के साथ ही उन्होंने कई ऐसे काम भी किए जो समाज के लिए काफी मददगार साबित हुए। इनमें अस्पताल और स्कूल बनाना था। उन्होंने अभी तक कई स्कूल और विद्यालय खोले हैं। धर्मपाल गुलाटी का परिवार खासा बड़ा रहा। उनकी पत्नी का नाम लीलावती था, जिनका निधन हो चुका है। उनके दो बेटे और छह बेटियां हैं। धर्मपाल गुलाटी के दो भाई और पांच बहनें हैं। खास रिपोर्ट में आज के लिए बस इतना ही, लेकिन आप देखते रहिए Newz World India.